वियाकरण पार्ट एक भाषा Pुन्रवृति सूप्रभाद प्यारे बच्चों चलिये आज इस पार्ट एक भाषा की पुन्रवृति करने के लिए जानते हैं भाषा क्या है? भाशा अपने विचारों को लिख कर पोल कर वसंकेत द्वारा प्रकट करने का माध्यम है किस किस को भाशा की आविशक्ता होती है सभी प्राणियों जैसे मनुष्य पशुपक्षी आदी को भाशा की आविशक्ता होती है भाशा के कितने रूप होते हैं भाषा के दो रूप होते हैं मौखिक भाषा के कौन-कौन से रूप हैं? मौखिक भाषा के रूप हैं बोलना, सुनना लिखित भाषा किसे कहते हैं? जब हम अपने विचारों को लिखकर या पड़कर पकट करते हैं उसे लिखित भाषा कहते हैं लिपी क्या है? किसी भी भाषा के लिखने के धंग को लिपी कहते हैं देवनागरी लिपी में कौन-कौन सी भाषा लिखी जाती है? देवनागरी लिपी में हिंदी, संस्क्रिप, वो मराथी भाषा लिखी जाती है अंग्रेजी की लिपी क्या है? अंग्रेजी भाषा की लिपी रोमन है उर्दू की लिपी क्या है? उर्दू की लिपी फार्सी है भारत के विबिन राजियों की भाषाएं कौन कौन सी है? भारत के विबिन राजियों की भाषाएं है? पस्चिम बंगाल की भाषा पांगला, महराष्ट की महराथी, उरिशा की उडिया, करनाटक की भाषा कर्नर, तमिल नाडू की तमिल, वो गुजरात की भाषा गुजरात आधी है